दिल्ली की मुख्यमंतरी अर्विन केजरीवाल को आज सुप्रिंग कोर्ट से बड़ी रहत मिली है शराब घोटाले की मामले में CBI के केस में आज उन्हें जमारत मिल गई है क्योंकि ED के केस में उन्हें पहले ही 12 जुराई को अंतरिम जमारत मिल चुकी थी हलाकि कई शर्ते भी लगाई गई है अब इस मामले पर राजनितिक बयान बाजी भी शुरू हो गई है क्योंकि शर्तों को लेकर BJP सवार उठा रही है क्यारविन केजरीवाल मुख्यमंतरी के तौर पर नहीं मामले में जमानत में पांच महीने का संबा लगा क्योंकि CBI की एंट्री थोड़ी लेट हुई जिस तरह से CBI की एंट्री पूरे मामले में होती है 20 जून की रात को उसको लेकर भी कई सवार उठे हलाकि आज दोनों जज़ों की जो राय थी वो भी CBI के एंट्री को लेकर बठी हुई थी बिल्कुल जस्टिस उज्वल भूया ने कहा है कि जो गिरपतारी CBI की थी उसको कहीं जस्टिफाई नहीं किया जा सकता इसलिए इन लोगों ने इस मुद्दे पर अलग-अलग फैसला सुनाया जस्टिस उज्वल भूया ने अलग सुनाया और जस्टिस उज्वल भूया ने कई बार फटकार लगाई है फैसले में CBI को यहां तक कहा है कि CBI की जो इमेज थी वो अब दिरे-दिरे सुधरने लगी थी पुरानी इमेज पर उसे नहीं जाना चाहिए जो उसे एक समय केज पर उसको ध्यान देना चाहिए कि फिर न लोग कहने लगें और उन्होंने सवाल उठाया कि जब निचली अदालत से एडी मामले में रेगुलर बेल मिल गई उसके बाद अचानक गिरबतार किया जाना केजरिवाल को पुराने साक्षियों के आदार पर गिरबतार किया जान यह हमें समझ में नहीं आया और इडी का यह जो एक्षन था वो कहीं भी जस्टिफाई नहीं था और इडी इस पर कोई अच्छा जबाब नहीं दे पाई और वो गोल मटोल जबाब देती रही इससे वो जस्त संतुष्ट नहीं थे हाला कि उन्होंने भी माना कि जमानत देन join नहीं करेंगे, सचीवाले नहीं जाएंगे, किसी सरकारी फाइल पर साइन नहीं करेंगे, यह बशर्ते कोई ऐसी फाइल हो जिस पे बहुत जरूरी हो साइन करना हो और उस पर LG ने इनको direction दिया हो कि आप इस फाइल पर साइन कीजिए, वुसी फाइल पर साइन कर सकते हैं, तो ये सरकारी काम से इनको अलग रखा जाएगा, किसी गवाह से नहीं मिलेंगे, गवाह को प्रभावित नहीं करेंगे, कोट में जो निशली अदालत में ममला चल रहा है, उसमें कॉपरेट करेंगे, ये सारी सर्तें उनके उपर लगाई गई हैं, ये सर्तें ED में भी लगी तो अब अगर कहा जाए, आज जो से कहा जा रहा था कि केजरिवाल को जमानत मिलते ही, वो बाहर आ जाएंगे, तो बाहर तो आ जाएंगे, लेकिन एजे मुख्यमंत्री वो कुछ नहीं कर पाएंगे, एक राजनिता के तोर पर, एक आम आदमी पार्टी के कन्वेनर के तोर पर, एक स्टार प्रचारक के तोर पर, वो कुछ भी कर सकते हैं, अपने प्रचार कर सकते हैं, अब जेल से आज बाहर आ जाएंगे, क्योंकि इससे पहले जब उन्हें 12 जुलाई को एडी की केस में सुप्रीम कोट ने अंतरिम जमानत दी, लेकिन CBI का केस अब तक पहुचा